आरती जी रादे रादे महारा जी भय मुक्त वा चिंता मुक्त जीवन का सूत्र क्या है कि आंत समय कोई मोह बंदन ना रह जाए और हरी शर्णागती प्राप्त हो जाए भगवान में जब इस्तिती होती है तब जीव स्वाभाविक निर्भय हो जाता क्योंकि अभिनासी का कभी विनासने हो सकता नहींनम चिनन टिसास्तराण नहींनम ढहति पाव कह न निश्चिन्थ हो जाएगा प्र यह जो ग्यान है अपने सुरूप का सरीर में मैं भाह होने से ढख गया देखो चाह जितनी बाते करो अपने को यही आदर रहता मैं पुरुशों मैं इस्त्री हूं अब सरीर को ले करके अगर हम जीएंगे तो भैवी लगेगा शुक भी होगा चिन्ता भी होगी सुख दुख का भी अनुबब होगा हमें अगर निर्भय होना है तो सरीर राग छूटना चाहिए बिना सरीर राग शूटे हम निर्भय नहीं हो सकते तो सरीर राग शूटने के लिए भगवाल का वजल भगवान की सरणागति भगवान की लीला चरित्रों का स्रवन और सब की सेवा जिसकी भी मालोग घर परिवार में जो भी शदस हैं भगवत भाव से दर्मिक सब की सेवा तो हमारा मन निर्भय होने लगेगा जैसे मृत्यू का आखिरी वह सब को सताता है पर जब पता चल गया कि मैं एक सरीर नहीं हूँ वास्तविक फिर भैने रहेगा भक्तों का जीवन ऐसे अंतिम समय पूर्ण होता है जैसे मतवाले हाथी के गले से फूनों की छोटी माला तूटी जाए तो उसे पता भी नहीं चलता ऐसे भक्तों का जो जनमत मरत दुसा दुख होई वो भक्तों को नहीं होता वो भगवान सामने ध्यान में है नाम चिंतन करते हैं शरीर शूट हो गया निर्भैपद बिना भगवान का भजन की नहीं मिल सकता सरीर राग शूटे बिना भए रहित नहीं हो सकते जब तक सरीर में अपना पने तो भए रहेगा कामनाय रहेंगी, चिंता रहेंगे, शोक रहेंगे, तो भगवान की सरण में होकर, भगवान का नाम जब करते हुए, भगवान की लिला चदित्रों का गायन करते हुए, यदि हम जीवन भी तीत करें, और शरीर को एक यात्रा की केवल गाड़ी समझे, देखो पहले, ये शरी बाद में भी आपका नहीं रहेगा पक्का पता है ला कि इस पिंजडे से निकलना होगा निकलना होगा तो ये रूप आपका नहीं है ये कुछ दिन के लिए आपको गाड़ी मिली जैसे सरकारी गाड़ी बंगला बिलते ला ऐसे गाड़ी मिली और ये अध्यात्म की गाड़ी है इससे आप अध्यात्म ग्यान प्राप्त करके भगवान नारायन के सुरूप को प्राप्त हो सकते हैं आप इसे गंदा अच्रन करके भूद प्रेत बन सकते हैं नाली के किड़ा बन सकते हैं आप न रख जा सकते हैं है यह बहुत बढ़ आ है मनुश्य सरीर ऐसा है इसने जो चाह आप राप्त िदसक्राइब करें कोई चाह ना करो तो जीवन्मूक्थ हो जाओ कोही चाह ना हो तह जीवल्मूक्थ होता तो हमें अगर भर दो हो बढ़ा कठी ने देख लो हर बात सरीरे में दरपन देखो तो यह थोड़ी लगता है यह गाड़ी है यह लगता है ना इसलिए हम भगवान की सरणागती में अभी सफल नहीं हो पार है देहा अभिमान देह राग जब हम अपने को इस्त्री समझेंगे तो फिर हमारे अंदर आ वश्चकता है नाना प्रकार की लालसा है है हम अपने को पूर शमझेंगे तो लालसा है और इनी कामना और लालसा में फस गए तो भगवान की प्राप्ति नहीं होती है भगवान की प्राप्ति होती है जो सारी कामनाओं को मिटा दे सकल कामना हीन जे राम भगति रसलिए औ अगर महराजी चाहे कि प्रफु को सरीर रूप में देखना चाहे तो क्या वो किर्पा बिल्कुल कपिल भगवान ने कहा है कि जो मेरा निरंतर चिंतन करते हैं